Hello friends, welcome to VUSport match preview. और इस वीडियो में हम प्रीव्यू करेंगे La Liga EA Sports का मैच जो कि खेला जाएगा बिटवीन बार्सिलोना और एटलेटिको मैड्रिड के बीच में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं ये काफ़ी बड़ा, काफ़ी ब्लॉकबस्टर क्लैश है between two of the heavyweights of La Liga, Barcelona और एटलेटिको मैड्रिड के बीच में। आप जानते हैं फ्रेंड्स कि ये इस समय फोर हॉर्स टाइटल रेस बनी हुई है La Liga EA Sports में और जिरोना सरप्राइजिंगली इस सीजन बहुत ही अच्छा करी। कल रात को भी उन्होंने अगेंस्ट वेलेंसिया कम बैक किया after going from one nil down to two one. Christian Stuani ने गोल, गो, दो गोल स्कोर किए। और बार्सिलोना जो कि लास्ट ईयर के चैंपियन है वो स्ट्रगल तो नहीं कह सकते, मगर वो रिसेंटली आउट ऑफ फॉर्म है। हालांकि यूसीएल में जो उन्हें विक्ट्री मिली थी उससे उन्हें थोड़ा सा कॉन्फिडेंस वापस आया होगा, but still they are not looking at their best. तो इस मैच में ये दोनों टीम के लिए इंपॉर्टेंट होगा कि इस मैच में तीन के तीन पॉइंट्स पिकअप करें and both the teams would be happy कि अगर वो एक भी पॉइंट इस मैच से गेन करके आती हैं। बार्सिलोना के लिए फ्रेंड्स ये मैच ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि वो इस समय फोर्थ पोजीशन पे बने हुए हैं, तो वहीं एटलेटिको उनसे थोड़ा सा ऊपर है। So it will be a very good, very fascinating encounter to watch for between Diego Simeone side and Xavi's side. इस वीडियो में फ्रेंड्स हम आपको बताएंगे VUSport का बेस्ट फैंटेसी कॉम्बिनेशन और आपको देंगे कुछ इंपॉर्टेंट स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के टिप्स और पिक्स जो आपको आपकी टीम बनाने में हेल्प कर सकते हैं। इसके साथ ही फ्रेंड्स अगर आपको ये कॉन्टेस्ट खेलना है तो आप ये कॉन्टेस्ट फैंटेसी अखाड़ा पर खेल सकते हैं, जहां पर नॉन मेगा कॉन्टेस्ट के लिए कमीशन सबसे लो है, विनिंग के चांसेस आपके बहुत ज़्यादा होंगे और कॉम्पिटिशन भी काफ़ी कम है। So go and check out the Fantasy Akhada app, जिसका हमने लिंक दिया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में।
ये लोएस्ट कमीशन के फर्जी दावे बहुत जगह सुने होंगे, है ना? पर कभी इंडिया के फैंटेसी स्पोर्ट्स का असली अखाड़ा देखा है? वहां पे टीम बनाई है? आओ खेलो फैंटेसी अखाड़ा पर, खुद देखो लोएस्ट कमीशन और हाईएस्ट अर्निंग क्या होती है। जल्दी फैंटेसी अखाड़ा ऐप डाउनलोड करो और जीतो।
अब फ्रेंड्स आइए चलिए हम लोग सीधे चलते हैं अपने बेस्ट फैंटेसी कॉम्बिनेशन की तरफ for the La Liga EA Sports match जो कि खेला जाएगा between Barcelona and Atletico Madrid. तो फ्रेंड्स ये मैच होगा बार्सिलोना के होम पे स्तादियो ओलंपिक मोंटेजुइच में। कैंप नु चूंकि रेनोवेट हो रहा है इसलिए बार्सिलोना अपने मैच यहाँ खेले। आप देख सकते हैं हमने थोड़ा सा वियर्ड या mixed sort of team structure बनाया है। आप इस टाइप ऑफ टीम के साथ जा सकते हैं स्मॉल लीग में। हम लोग बताएंगे कि एक एक प्लेयर के बारे में क्यों हमने किस प्लेयर को किस वजह से लिया है, क्या रीजनिंग है हमारे उन प्लेयर्स को लेने की। बट एक बात याद रखिएगा फ्रेंड्स कि ये मैच बहुत ही ज़्यादा टफ है टू प्रेडिक्ट। बाईस के बाईस प्लेयर्स बस इनफ क्वालिटी है कि वो इस मैच में कभी भी अच्छे पॉइंट्स आपको दे दें। स्टिल एक decent sort of small league team आपके लिए रहेगी। यान ओब्लाक को हमने गोलकीपर लिया है। टर्स्टेगन की फिटनेस इश्यूज अभी भी चल रहे हैं। आप इनाकी पेनिया को भी आराम से कंसिडर कर सकते हैं। अगेंस्ट रायो बहुत शेकी और स्लो लगे थे, बट अगेंस्ट पोर्ट उन्होंने बहुत ही क्रूशल सेव्स किए थे। अगर इनफैक्ट वो ना होते तो बार्सिलोना वो मैच हार भी सकती थी। तो गोलकीपर का कॉल फिफ्टी फिफ्टी रहेगा। हमने जियान ओब्लैक को लिया बिकॉज हमें लगता है कि बॉल बार्सिलोना के पास ज़्यादा होगी तो हो सकता है वो एटलेटिको को ज़्यादा टेस्ट करें।
अगर हम डिफेंस सेक्शन की बात करें तो हमने चार रिलायबल डिफेंडर्स लिए हैं, एक्सल विट्सल और Nahuel Molina from Atletico de Madrid. असल में फ्रेंड्स दोनों का रोल इस समय काफ़ी अलग है एटलेटिको मैड्रिड में, जहां विट्सल बोरुसिया डॉर्टमुंड में सीडीएम की तरह खेलते थे तो इन्हें डिएगो सिमियोनी ने एक centre back, central centre back जो एक प्रोग्रेसिव पासिंग करता है वो बना दिया है और बहुत ही अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं इस सीजन। आपको पासिंग से भर भर के पॉइंट्स दे सकते हैं। तो मोलिना आपको अटैकिंग रिटर्न्स दे सकते हैं, आगे जाते हुए काफ़ी आपकी हेल्प करेंगे। इनके डिफेंस में और भी ऑप्शन है, फॉर एग्जाम्पल मारियो हरमोसो जिनका गोल स्कोरिंग फॉर्म बहुत अच्छा है, हेडर से गोल बहुत अच्छा स्कोर करते हैं। अगर होसे मारिया हिमेनेस खेलते हैं तो आप उन्हें कंसिडर कर सकते हो, आपको पासिंग से पॉइंट देंगे। बट हमें लग रहा है कि इस मैच में विक्सल विट्सल स्टार्ट करेंगे। साविच को आप अवॉइड कर सकते हैं और अगर आपको एक पंट लेना है तो आप रोड्रिगो रिकेल्मी को ले सकते हैं। बट फ्रेंड्स वो फैंटेसी ऐप्स और मिडफील्डर लिस्टेड हैं, डिफेंडर नहीं लिस्टेड है, तो उनका फैंटेसी पोटेंशियल थोड़ा सा कम हो सकता है। हालांकि लास्ट मैच जो इनका हुआ था चैंपियंस लीग में, उसमें ही was brilliant, man of the match भी उन्हें मिला था। रोड्रिगो रिकेल्मी आपकी टीम के लिए अच्छे पंट हो सकते हैं, ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करिएगा। बार्सिलोना की बात करें तो दो रिलायबल डिफेंडर्स हमने लिया है, जोआओ कैंसेलो और जूल्स कुंडे को। फ्रेंड्स दोनों बहुत ही अच्छे फॉर्म में। इनफैक्ट फ्रेंड्स अगर कुंडे की बात करें तो उनका रीसेंट फॉर्म थोड़ा सा क्वेश्चनेबल रहा है, जब से वो इंजरी से आए थोड़े से स्लो दिख रहे हैं, तो he would be liking to get back into the form, क्योंकि हमें पता है बार्सिलोना के डिफेंस में इस साल कितनी क्वालिटी है। इनियागो मार्टिनेस बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, रोनाल्ड अराउहो is Ronald Araujo अपने टॉप लेवल पर परफॉर्म कर रहे हैं, यूरुग्वे हो या बार्सिलोना हो। And same goes for Christensen. Christensen को फ्रेंड्स लास्ट मैच में बेंचिंग मिली थी against UEFA champions league match में अगेंस्ट पोर्टो, तो हमें लगता है कि वो इस मैच में स्टार्ट कर सकते हैं, बट वो जल्दी सब्सटीट्यूट हो सकते हैं, इसलिए हमने उन्हें नहीं लिया। रोनाल्ड अराउहो एक फ्रेंड्स एक डिफेंडर है जिन्हें हम अपनी टीम में एडजस्ट नहीं कर पाए, अगर आप चाहें तो उन्हें भी ले सकते हैं, फाइव मैन डिफेंस के लिए जा सकते हैं, उनका हेडर से गोल स्कोरिंग का चांस अच्छा है। बट अगर बाकी दोनों ऑप्शंस की बात करें, कुंडे आपको पासिंग से बहुत अच्छे पॉइंट्स देंगे, डिफेंसिवली भी आपको अच्छे पॉइंट देंगे। और अगर जाओ कांसेलो की बात करें तो he gave a ten out of ten performance against Porto in the Champions League. इनको left sided interior, left sided outside touch line winger दोनों की तरह जावी यूज़ कर सकते हैं depending upon the situation of the match, इसलिए हमने इनको वाइस कैप्टनसी दी है। असिस्ट पोटेंशियल बहुत अच्छा है, चांस बहुत क्रिएट करते हैं, गोल स्कोरिंग का चांस बहुत अच्छा है, आपको हर तरीके से फैंटेसी पॉइंट देते हैं, क्लीन शीट का भी आपको एडवांटेज देते हैं, इसलिए हमने इन्हें वाइस कैप्टनसी दी है। मिडफील्ड की बात करें तो हमने कोके, इल्का गुंडोगान और फ्रेंकी डिजोंग को लिया है। इल्का गुंडोगान, फ्रेंकी डिजोंग को हमने बार्सिलोना से लिया है। इल्का गुंडोगान थोड़े से डीप रहेंगे, आपको डिफेंसिव और अटैकिंग पॉइंट्स अच्छा मिक्सचर देंगे, चांस क्रिएशन नंबर्स भी अच्छे हैं। तो फ्रेंकी डिजोंग की अगर फ्रेंड्स हम बात करें तो आपको बहुत ही अच्छा असिस्ट पोटेंशियल देते हैं, ball carrier one of the best हैं, इनफैक्ट बेस्ट है इन द वर्ल्ड, बहुत ही अच्छा आपको फैंटेसी पॉइंट देते हैं। इंजरी के बाद जब से आए हैं तब से अच्छे फॉर्म भी है, यूसीएल में भी इन्होंने अभी रिसेंटली अच्छा किया था। पेड्री को फ्रेंड्स हम नहीं ले पाए, आप पेड्री को भी कंसिडर कर सकते हैं। अगर आपको एक प्लेयर एटलेटिको मैड्रिड से एक्स्ट्रा चाहिए तो आप रॉड्रिगो डिपॉल को कंसिडर कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है इस सीजन, बिल्डअप प्ले में काफ़ी हेल्प करते हैं। हमने फ्रेंड्स कोके को लिया क्योंकि हमें लगता है कि ये मोस्ट ऑफ द मिनट्स खेलेंगे, और फ्रेंड्स कोके इस सीजन बहुत पास कंप्लीट कर रहे हैं, ऑन एन एवरेज सौ पास कर देते हैं ये एक मैच में। चैंपियंस लीग मैच में भी इन्होंने नाइन्टी प्लस पासेस किए थे, वन फिफ्टी, वन ट्वेंटी, वन थर्टी ऐसे पास करते हैं। बेसिकली मिडफील्ड के पूरी तरह से ये क्रिएटिव फलक्रम बने हुए हैं, इन्हीं के आजू बाजू से अटैक जाते हैं, ये प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, तो पासिंग से आपको एनफ पॉइंट दे सकते हैं। अगर आपको डिफेंस और अटैक दोनों का मिक्सचर चाहिए तो अगर साउल ये मैच स्टार्ट करते हैं तो आप साउल को भी कंसिडर कर सकते हैं अपनी ग्रैंड लीग टीम्स में।
फॉरवर्ड सेक्शन की बात करें तो हमने आंटोन ग्रीजमैन, रॉबर्ट लेवांडोव्स्की और जाओ फेलिक्स को लिया है। तीनों काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है। एंटोन ग्रीजमैन जो इस समय प्रोबेबली एटलेटिको ही नहीं La Liga के बेस्ट प्लेयर बने हुए, chance creation, goal scoring, assist potential, tackle, interception, defensive points, on penalties, हर तरीके से आपको पॉइंट देता है। हमें बताने की ज़रूरत नहीं कि ग्रीजमैन की क्या क्लास है और स्पेशली इस सीजन का फॉर्म हमें लगता है कि इस मैच उनसे बेटर कोई कैप्टनसी ऑप्शन नहीं। तो दूसरे स्ट्राइकर जो हमने लिया रॉबर्ट लेवांडोव्स्की, इनका फॉर्म फ्रेंड्स काफ़ी चिंतित कर देने वाला है। इन्होंने बिल्कुल भी टच में नहीं लग रहा है, आउट ऑफ फॉर्म है। आप चाहें तो इन्हें ड्रॉप करने का भी रिस्क ले सकते हैं और समवन लाइक अल्वारो मोराटा जिनका रीसेंट फॉर्म थोड़ा सा अच्छा, उन्हें कंसिडर कर सकते हैं। फेरान टोरेस को कंसिडर कर सकते हैं अगर वो स्टार्ट करते हैं। रफीनिया को भी आप एक्स्ट्रा सेक्शन मिडफील्ड में ले सकते हैं। बट रॉबर्ट लेवांडोव्स्की का फॉर्म काफ़ी क्वेश्चनेबल है, टच में नहीं दिख रहे हैं, क्रिएट क्रिएशन इनसे कुछ आ नहीं रहा है, ड्रॉप करते हैं, आगे जाते हैं, गोल नहीं स्कोर पा रहे हैं। बट स्टिल हमें लगता है कि अगर बार्सिलोना को इस मैच में कोई गोल स्कोर कर सकता है तो रॉबर्ट लेवांडोव्स्की के हाई चांसेस है। पेनल्टीज तो वही है, इसलिए हमने उनको सेफ्टी के लिए टीम में रख लिया है for small league point of view. और माय लास्ट ऑप्शन है जाओ फिलिक्स जो कि ऑन लोन है from Atletico de Madrid to Barcelona. ये अपने फॉर्मर क्लब के सामने ज़रूर अच्छा करना चाहेंगे। इसकी जगह फ्रेंड्स आप अपनी टीम में फेरान टोरेस को भी ले सकते हैं अगर स्टार्ट करते हैं, वो अल्वारो मोराटा को भी आप कंसिडर ज़रूर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था हमारा best fantasy combination for the La Liga EA Sports match between Barcelona and Atletico Madrid.